हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? होप करता हूँ आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को पता है कि कल यूपी बीएड फेज थ्री का अलॉटमेंट रिजल्ट आ गया है। तो जिनका कल नहीं शो कर रहा था तो वो लोग अपना आज अलॉटमेंट रिजल्ट फिर से चेक करें, सभी का शो होने लगा है। आप लोग बताएं आप लोगों को कॉलेज मिला या नहीं मिला, ठीक है। तो जैसे जो लोग छूट गए हैं तो वो अब आज से अपनी फिर से काउंसलिंग करवा सकते हैं, यानी कि आज से 22 अक्टूबर से फेज़ फोर की काउंसलिंग स्टार्ट हो रही है। काउंसलिंग तो कल से ही स्टार्ट हो गई थी, केवल रजिस्ट्रेशन कल से स्टार्ट हुआ था। आज से रजिस्ट्रेशन, चॉइस फिलिंग दोनों एक साथ कर सकते हैं। साथ ही इस वीडियो हम लोग बात करेंगे कि अब तक phase one, phase two, phase three तीनों को मिलाकर, तीनों फेज को मिलाकर कुल कितने सीटें लॉक हो गई हैं, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। बीएड की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। जो भी यूपी बीएड की अपडेट रहेगी, टेट सीटेट की अपडेट रहेगी, वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। अगर कुछ भी डाउट्स रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट लास्ट में क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आज की अपडेट है कि बीएड काउंसलिंग अड़तीस हज़ार ने अपलोड किए अपने अभिलेख। यहाँ पे देख सकते हैं तीसरे चरण में भी चालीस हज़ार विद्यार्थियों ने किया किनारा। चौथे चरण की काउंसलिंग शुरू, इसमें सभी लेंगे भाग। यानी कि जिनका फेज़ वन में था, फेज़ टू में था, फेज़ थ्री में था, ये लोग जैसे किसी कारणवश अपनी काउंसलिंग नहीं करवा पाए थे तो ये फेज़ फोर में अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं। या जैसे फेज़ वन टू थ्री में चॉइस फिलिंग किए थे, यानी कि अपनी काउंसलिंग कराए थे, उनको कॉलेज नहीं मिला है उनकी गलती की वजह से, तो फिर से वो जो है इसमें भाग ले सकते हैं इस काउंसलिंग में, फेज़ फोर में। ओके, यहाँ पे देख सकते हैं बीएड काउंसलिंग की तीसरे चरण में जो है अड़तीस हज़ार विद्यार्थियों ने अभिलेख अपलोड किए हैं। वहीं पैंतीस हज़ार छात्रों ने कॉलेजों में सीटें बुक कराई। चालीस हज़ार से अधिक विद्यार्थी तीसरे चरण की काउंसलिंग से दूर रहे। इस बार बहुत ही स्टूडेंट हट रहे हैं। कारण भी है कि बहुत सारी यूनिवर्सिटियों को अभी भी फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आया है। इसी के साथ यहाँ पे देख सकते हैं रुहेलखंड विश्वविद्यालय ने काउंसलिंग का जो है चौथा चरण शुरू कर दिया है। बीएड प्रवेश परीक्षा में छह लाख से अधिक विद्यार्थियों ने हिस्सा लिया था, लेकिन काउंसलिंग में विद्यार्थी तेजी नहीं दिखा रहे हैं। पहले चरण की काउंसलिंग से भी तीस हज़ार से अधिक विद्यार्थियों ने किनारा कर लिया। इसी तरह दूसरे चरण में बीस हज़ार और तीसरे चरण में चालीस हज़ार विद्यार्थी काउंसलिंग से दूर रहे। मैं बता दूं फेज़ फोर में जिनका भी काउंसलिंग है उन सभी को कॉलेज मिलेगा, ठीक है। बहुत सीटें अभी खाली हैं, आधी अभी सीटें खाली हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कम से कम एक लाख सीटें अभी खाली हैं। अब लगभग सवा लाख विद्यार्थियों ने ही हिस्सा लिए हैं। अब तक अगर हम बात करें तो सवा लाख ही विद्यार्थी जो है काउंसलिंग में भाग लिए हैं। टोटल आप सभी को पता चल गया कि, कि कुल कितने भाग लिए हैं, सवा लाख। तीसरे चरण की काउंसलिंग में विश्वविद्यालय को जो है उम्मीद थी कि विद्यार्थी भाग लेंगे, लेकिन अभिलेख कम अपलोड हुए।
आगे देख सकते हैं, विश्वविद्यालय इसके कारण तलाश रहा है। राज्य समन्वयक प्रोफेसर पीबी सिंह का कहना है कि काउंसलिंग में जो विद्यार्थी शामिल नहीं हो सके हैं वह इस काउंसलिंग में हिस्सा ले सकेंगे। यानी कि पिछली फेस में जिनका भी था वो नहीं भाग ले पाए हैं तो वो इस फेस में अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं। छात्रों को काउंसलिंग का बार बार मौका दिया जा रहा है। चलिए मैं शेड्यूल में आपको समझाए दे रहा हूँ। देखिए फेज़ फोर में भाई किनकी किनकी होगी। सबसे पहले तो मैं बता दूं जिनका जैसे छूट गया था phase three, phase two, phase one, वो लोग भाग ले सकते हैं। और जिनकी स्टेट रैंक साढ़े तीन लाख से ऊपर है, कितनी भी हो, चार लाख, पाँच लाख, छः लाख, कितनी भी हो स्टेट रैंक, वो फेज़ फोर में यानी कि आज से अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं। डेट यहाँ पे देख सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कल से स्टार्ट हो गया था, मैंने आपको बताया था, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं चॉइस फिलिंग रजिस्ट्रेशन आज से आप लोग दोनों एक साथ कर सकते हैं, ठीक है। और जिनका जैसे अपेयरिंग में था तो सबसे पहले वो जो है अपनी मार्कशीट अपलोड करेंगे अटेस्ट करवा के। जिस कॉलेज से आप लोग ग्रेजुएशन कर रहे थे उसी कॉलेज से आपको अटेस्ट करवाना है, अगर आपके पास ओरिजिनल मार्कशीट नहीं है तो ओके, तभी रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आएगा, नहीं तो रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन उनमें नहीं आएगा। तो आज से यहाँ पे डेट देख सकते हैं, आपका रजिस्ट्रेशन जो होगा वो 26 तारीख तक होगा और 27 को आप लोग चॉइस फिलिंग एक्स्ट्रा एक दिन और कर सकते हैं। 28 को पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है। उसके बाद 29, 30, 31 इन तीन दिनों के अंदर आपको अपनी छियालीस हज़ार दो सौ पचास फीस जमा करना है, जैसे अगर आपको कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। अगर कॉलेज नहीं मिलेगा तो जो छप्पन सौ पचास आपका लग रहा है उसमें से पाँच हज़ार आपका जो है वापस कर दिया जाएगा, जो काउंसलिंग में अपना बैंक अकाउंट देंगे। काउंसलिंग में आप लोग अपना अकाउंट दे सकते हैं, मम्मी पापा का भी दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम पूल काउंसलिंग की बात करें तो पूल काउंसलिंग जो आपकी स्टार्ट हो रही है वो डियर आपकी स्टार्ट हो रही है सात नवंबर से। सात नवंबर से आपकी पूल काउंसलिंग स्टार्ट हो रही है। दोनों एक साथ कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग एक साथ कर सकते हैं। पूल काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन सात से दस होगा, चॉइस फिलिंग भी साथ ही कर सकते हैं। एंड ग्यारह को भी आप लोग चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। बारह नवंबर को आपको पता चल जाएगा कि कौन सा कॉलेज मिला है, ठीक है। अलॉटमेंट लेटर आपका जो है डाउनलोड हो जाएगा। पूल काउंसलिंग में आपकी इकट्ठा बावन हज़ार फीस लगेगी, इकट्ठा बावन हज़ार फीस लगेगी, ठीक है। इसमें से सौ रुपये माइनस कर दीजिए। उसके बाद डायरेक्ट एडमिशन आपका होगा, यहाँ पे देख सकते हैं डायरेक्ट एडमिशन आपका इक्कीस नवंबर से पच्चीस नवंबर के बीच में होगा, ठीक है। तो संपूर्ण जानकारी मैं आपको दे दिया हूँ, ठीक है। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स रह गया हो कमेंट बॉक्स में डाउट अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। बीएड से रिलेटेड सारा डाउट मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। पूल काउंसलिंग के बारे में भी आपको मैं बता दिया हूँ। डायरेक्ट एडमिशन अब तक कुल कितनी सीटें लाख हो गई हैं, सवा लाख। आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश में सवा दो लाख सीटें हैं, गवर्नमेंट एंड प्राइवेट सीट दोनों मिलाकर, ठीक है। तो अभी सवा लाख भरी हैं, एक लाख अभी सीटें खाली हैं। तो सभी को मौका है भाई, इस बार एडमिशन सभी लोगों का हो जाएगा, ठीक है। कितनी भी रैंक आपकी हो, काउंसलिंग कराएं, आपको कॉलेज मिलेगा, ठीक है।
बहुत ही कम कॉलेज भी अगर आप लोग लॉक करते हैं तब भी आपको कॉलेज मिल जाएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कट रहे हैं इससे, ठीक है। तो भाई फेज़ फोर की काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है, ठीक है। अगर आपका है तो आप लोग काउंसलिंग जाके कराएं, ठीक है, एडमिशन लीजिए आप लोग, ओके। और जिनका फेज़ थ्री में अलॉटमेंट रिजल्ट आ गया है तो वो लोग भी अपनी फ़ीस वगैरह कटवाएं जल्दी, छियालीस हज़ार दो सौ पचास रुपये, और कॉलेज जाइए, वहाँ पे एडमिशन अपना लीजिए, ओके। तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, thank you so much. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी बीएड की अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिल सके। Thank you so much.